Hello everyone, welcome back to your own channel Scientia. जैसे कि आप लोग जानते हैं, हम हमारे चैनल पे साइंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए, वो सी टेट हो, पी टेट हो या फिर आपका एन टी टी का एग्ज़ाम हो। अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए सो that आपको डेली की अपडेट मिलती रहे। आज हम फिज़िकल केमिस्ट्री की एमसीक्यूज़ की सीरीज़ स्टार्ट करेंगे। अगर पहले के आपने चैप्टर्स नहीं देखे हैं तो उनको देख लीजिए सो that आप ईजिली एमसीक्यू को सॉल्व कर पाएँ। Let us start. आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ केमिस्ट्री। आज हम बात करेंगे केमिस्ट्री के बेसिक प्रिंसिपल्स के बारे में, जो चैप्टर हम डिटेल में क्या है पढ़ चुके हैं। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट एमसीक्यू है, the number of water molecules is maximum in. Water molecules किस में क्या रहते हैं, मैक्सिमम रहते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। ऑप्शन ए है आपका, अगर मैं ऑप्शन ए की बात करूं 1.8 ग्राम ऑफ वाटर, ऑप्शन बी है 18 ग्राम ऑफ वाटर, ऑप्शन सी है 18 moles of water, option D है 18 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर। आपने क्या है आंसर बताना है, आप खुद भी सॉल्व कर सकते हो पहले वीडियो को पॉज करके, ठीक है जी। अगर बात करें सोल्यूशन की बात करें, देखिए आपको पता है वन, जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी, अगर सोल्यूशन की बात करें, देखिए आपको पता ही है वन मोल ऑफ वाटर के मॉलिक्यूल्स किसके इक्वल होते हैं, वन मोल ऑफ वाटर के मॉलिक्यूल्स किसके इक्वल होते हैं हमारे एवोगैड्रो नंबर के, तो एन ए भी लिख सकते हैं एवोगैड्रो नंबर के मॉलिक्यूल्स के इक्वल, ठीक है जी। अगर मैं बात करूं यहीं पे हम क्या करें, अपनी वैल्यूज़ को पुट करें, तो 18 मोल्स की अगर मैं बात करूं, 18 moles of water, 18 mole of water किसके इक्वल हो जाएगा, 18 की मल्टीप्लाई हो जाएगी एवोगैड्रो नंबर के साथ, एन ए के साथ, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये बन गई आपकी फर्स्ट इक्वेशन। अगर मैं बात करूं यहाँ पे एक एक इक्वेशन लेके, अगर 1.8, 1.8 ग्राम ऑफ वाटर की बात करें तो यहाँ पे नंबर ऑफ मोल क्या आ जाएंगे, 1.8 इंटू एन ए, इसका मतलब डिवाइड में क्या आ जाएगा 10, ये तो ऐसे बन जाएगा। हमने इसकी बात कर ली 18 मोल्स ऑफ वाटर की अभी बात की। अगर 18 ग्राम की बात करें तो 1 मोल में अगर बात करें तो 1 ग्राम बन जाएगा, ठीक है जी। सिमिलरली डी, तो इसका अगर राइट ऑप्शन होगा वो होगा आपका option number C, means 18 moles of water में क्या होंगे, मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे किसके, वाटर के।
क्लियर है? अगर आपको कोई भी डाउट हुआ तो आप साथ साथ पूछ सकते हो। ये सिंपल सा वे था क्योंकि हमें पता है कि वन मोल ऑफ वाटर में कितने मॉलिक्यूल्स होते हैं एवोगैड्रो के जितने, तो 18 मोल्स को मल्टीप्लाई कर दिया 18 को साथ में, तो उतने क्या हो गए number of water molecules. Clear? I hope आपको समझ आ चुका है। इस वे से आप क्या इसको सॉल्व कर सकते हैं, कोई सभी ऑप्शंस उठा के देख सकते हो एक एक को करके। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं सेकंड की। देखिए, when two, uh, twenty two point four litre of hydrogen is mixed with 11.2 litre of chlorine each at S T P, the moles of H C L formed is equal to, कितने मोल ऑफ एच सी एल क्या होंगे, फॉर्म्ड होंगे, बनेंगे। अगर मैं बात करूं तो वन मोल में किसके इक्वल है, 22.4 लीटर। हम करते हैं, ये तो पता ही है, हमने किया था जब चैप्टर किया था। तो अगर नंबर ऑफ मोल्स की हाइड्रोजन की बात करें तो एच टू की बात करें तो कैसे आ जाएगा, 22.4 अपॉन गिवन कितना हुआ है, 22.4 ही गिवन है। इसका मतलब कितने लीटर्स आ गया, कैंसिल होके 1 लीटर आ गया हाइड्रोजन। तो सिमिलरली आप क्लोरीन का निकाल सकते हो, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स क्लोरीन के निकाल सकते हो। अगर क्लोरीन की मैं बात करूं तो आप लिख सकते हो N C L two number of moles किस पे, क्लोरीन में। क्लोरीन की अगर बात करें तो कितना है, 11.2 अपॉन 22.4, ये तो लीटर्स में गिवन ही है, इस वे में निकालोगे, मैं डायरेक्ट कर रही हूँ, आप क्या है अच्छे से एक्सप्लेन भी कर सकते हो, मतलब करके देख सकते हो। बन गए। अगर रिएक्शन की बात करें कैसे एच सी एल बनता है, जब हाइड्रोजन क्लोरीन के साथ रिएक्ट करती है, ठीक है जी, तो आपके दो मॉलिक्यूल्स किसके बन जाते हैं, एच सी एल के बन जाते हैं। रिएक्शन यही होती है। इनिशियल की बात करें कितना है, ये 1 मोल है, ये 0.5 मोल है, ये कितने हो जाएंगे अगर टोटल की बात करें टू इंटू ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है जी, ये इनिशियल थी। अगर मैं बात करूँ फाइनल की, फाइनल में क्या हो रहा है कि फाइनल में one minus zero point five mole जो आपके बन रहे हैं, इसमें क्लोरीन के कितने हैं, ये तो चले ही गए क्लोरीन, ठीक है, zero point five to zero point five zero moles रह गए। इस साइड क्या आ जाएगा आपका, अगर मैं बात करूँ, सॉरी ऊपर ना, जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे तो क्लोरीन बना ही है ना, यहाँ पे वेट, यहाँ पे ज़ीरो ही रह जाएगी आपके पास एच सी एल इनिशियल में जो प्रोडक्ट बनता है उस साइड क्या आ जाता है, ज़ीरो आ जाता है। क्लियर। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे क्या आ गया, ज़ीरो, और इस साइड बन जाएगा आपका two into zero point five, जो आपके मोल्स हैं, क्योंकि हमने सभी में किया है। तो यहाँ पे कितना रह गया, one minus zero point five करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट फाइव मोल्स।
इधर ज़ीरो मोल रह गया और एच सी एल जो आपका बना है प्रोडक्ट वहाँ पे कितना आ गया आपका? वन मोल आ गया। क्लियर? इसका मतलब जो क्लोरीन है वो क्या एक लिमिटिंग रिएजेंट है। सो वन मोल में एच सी एल क्या हो गया आपका? फॉर्म हो गया। इस वे में अगर मैं बात करूं आपका कौन सा आंसर क्या हो गया करेक्ट? ऑप्शन ए, आपका one mole of H C L क्या हो रहा है? फॉर्म हो रहा है। अभी फॉर्म किया तो कितना हो रहा है? One mole of H C L. इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन ए। क्लियर है? नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड एमसीक्यू की। The dimension of pressure same as that of, जो प्रेशर का डिमेंशन है वो किसकी तरह सेम होता है? आपने ये बताना है कि जो डिमेंशन है किसकी प्रेशर की वो किसकी तरह क्या होती है? सेम होती है। ऑप्शन ए देखिए, force per unit volume, force की वॉल्यूम के इक्वल अगर मैं बात करूं। नेक्स्ट है आपका B, energy per unit volume, B option है एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम के। ऑप्शन सी है आपके पास फोर्स के, और अगर मैं बात करूं ऑप्शन डी है एनर्जी के। अभी प्रेशर का अगर फॉर्मूले की बात करें, प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स पर यूनिट एरिया, यही होता है ना। अगर मैं बात करूं डिमेंशन की प्रेशर की, तो फोर्स का कितना होता है? एम एल टी की पावर माइनस टू, ये तो हमें क्या है प्लस वन क्लास में आ जाता है। और एरिया क्या होता है? लेंथ स्क्वायर। ठीक है जी। अगर मैं बात करूं, ये तो हो गया आपका जो डिमेंशन आया किसका? प्रेशर का। कितना बन जाएगा यहाँ से? एम एल की माइनस वन टी की पावर माइनस टू। यहाँ पे आपका ये क्या आ गया? प्रेशर का डिमेंशन। अभी एक एक उठा के चलते हैं। आप क्या है फोर्स पर यूनिट वॉल्यूम का भी निकाल के देख सकते हो, एनर्जी पर यूनिट का वॉल्यूम का भी। देखो फोर्स के साथ तो मैच ही नहीं है, ये तो कैंसिल ही हो गया। ठीक है जी, एनर्जी के साथ भी नहीं होगा। इन दोनों को आप सॉल्व करके देख सकते हो। मैं आपको क्या है डायरेक्ट आंसर की तरफ लेके चलती हूँ। अगर हम बात करें एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम की, इसका मतलब क्या है? एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम ऐसे, एनर्जी की डिमेंशन क्या होती है? एम एल टी की माइनस टू, यहाँ पे भी एल का स्क्वायर लेंथ भी डबल होती है। और वॉल्यूम क्या होता है? एल क्यूब, तो यहाँ पे क्या बन गया? एम एल की माइनस वन टी की माइनस टू। दोनों का क्या हो गया? प्रेशर और एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम का सेम हो गया। इसकी वजह से आपका राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन बी। आप ऑप्शन ए भी सॉल्व करके देख सकते हैं। क्लियर है जी। नेक्स्ट बात करते हैं फोर्थ एमसीक्यू की। Boron has two stable isotopes. Boron के पास क्या है? दो स्टेबल आइसोटॉप्स हैं। कौन कौन से? एक तो है, अगर हम बात करें कितना? टेन बोरोन के पावर ऐसे इस वे में, एक है इलेवन, दो आइसोटॉप्स है आपके पास। आपने क्या कैलकुलेट करना है? Average weight of boron in periodic table. आपने एवरेज वेट निकालना है किसका? बोरोन का। ठीक है जी, एवरेज कैसे निकाल सकते हो वेट आपका बोरोन का? हाँ जी, इस क्वेश्चंस के ना ऑप्शन रह गए हैं तो हम ऐसे ही सोल्व कर लेते हैं। एक तो ये जो आइसोटॉप है इसकी जो अगर मैं बात करूँ अमाउंट की, आ, कितना होता है? नाइनटीन परसेंट होता है ये, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ इस बोरोन की तो इसको हम लेते हैं एटी वन परसेंट के नियर अबाउट। ये आपको गिवन होगा क्वेश्चन में, स्टेटमेंट आधी है ये। तो इस वे में अगर मैं बात करूँ तो आप क्या है एवरेज एटॉमिक वेट कैसे निकालते हो? समीशन ऑफ परसेंटेज किसकी? अबंडेंट की, जो ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है। साथ में क्या हो जाता है आपका ऐड हो जा सॉरी मल्टीप्लाई हो जाता है आपका एटॉमिक वेट, एटॉमिक मास, और डिवाइड किसके साथ हो जाता है आपका? हंड्रेड के साथ। ठीक है जी, अभी आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, वैल्यूज़ को पुट कर सकते हो। वैल्यू को अगर हम पुट करें तो क्या बन जाएगा आपके पास, क्या था नाइनटीन प्रेजेंट था, नाइनटीन परसेंट कौन सा टेन बोरोन वाला जिसका टेन आइसोटॉप था। ठीक है जी, एक एट्टी वन प्रेजेंट है किसके साथ, जिसका क्या है इलेवन है। डिवाइड किसके साथ कर दोगे आप, हंड्रेड के साथ। तो इसको आप सॉल्व कर सकते हो। जब आप सॉल्व करोगे तो आपका अप्रोक्सीमेटली आंसर आ जाएगा टेन पॉइंट एट वन। तो ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्लियर है? I hope आपको समझ आ चुके हैं। नेक्स्ट बात करते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट देखिए, next MCQ, among the following which is not a paramagnetic. आपने बताना है इनमें से पैरामैग्नेटिक कौन नहीं है। क्वेश्चन में जो नोट है इसको ध्यान से पढ़ना है। ऑप्शन ए है नियोन की टू पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है जी, बेरिलियम की भी पॉजिटिव चार्ज है, क्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज है, आर्सेनिक पे भी पॉजिटिव चार्ज है। अगर मैं बात करूं इनके एटॉमिक नंबर की, बेरिलियम का एटॉमिक नंबर फोर होता है, नियोन का एटॉमिक नंबर टेन होता है, ये तो आपको पता ही है, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर सेवनटीन होता है। और अगर मैं बात करूं आर्सेनिक की, आर्सेनिक का एटॉमिक नंबर होता है थर्टी थ्री। ठीक है जी, ये तो हो गए एटॉमिक नंबर। अगर मैं इनके क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग चलूं तो इन्होंने क्या कहा हुआ है, जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी, बेरिलियम पे कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव। इसका मतलब इसके पास इसने क्या कर दिया, एक इलेक्ट्रॉन क्या कर दिया अपना लूज कर दिया। तो बेरिलियम पे अगर पॉजिटिव चार्ज है तो क्या बनेगा, बेरिलियम पे अगर पॉजिटिव चार्ज है तो थ्री आ गया एटॉमिक नंबर, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन तो डोनेट कर दिया। नियोन ने क्या किया हुआ है? टू पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन तो कितने रह गए इसके पास, नियोन के पास टेन। सिमिलरली अगर बाकियों की बात करें, आ, कौन सा है, क्लोरीन ने वन इलेक्ट्रॉन गेन किया, क्या बन गया एटीन। सिमिलरली जो आर्सेनिक है उन्होंने क्या किया हुआ है, एक इलेक्ट्रॉन अपना डोनेट किया हुआ है, तो क्या रह गए थर्टी टू। ये मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है जब हमने क्या की थी, वीडियो की थी। अब इनकी क्या करते हैं, कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं। नियोन टू पॉजिटिव की अगर मैं कॉन्फ़िगरेशन लिखूँ क्या बन जाएगी, one S two, two S two, two P six. आगे अगर मैं बात करूँ टू पी सिक्स नहीं होगा, देखो सिक्स होता है ना, बट अगर मैं बात करूँ हमारे पास कितने रह गए, एट रह गए ना, क्योंकि टू पॉजिटिव हो गए, तो अगर सिक्स में से टू गए तो कितने रह गए, फोर रह गए, तो यहाँ पे आ जाएगा टू पी फोर। ठीक है जी, इस वे में। अगर नेक्स्ट की बात करूँ, नेक्स्ट क्या था आपका, बेरिलियम पॉजिटिव थ्री रह गए, configuration one S two, two S one, इस वे में। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ बेरिलियम के बाद सी एल नेगेटिव, क्लोरीन ने एटीन हो गए, एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया, क्या कॉन्फ़िगरेशन बन गई, one S two, two S two, two P six, ठीक है, टेन हो गए, then three S two, twelve, इसके बाद थ्री पी सिक्स, एटीन हो गए आपके। नेक्स्ट लास्ट कौन सा था, arsenic, positive charge thirty two, एक इलेक्ट्रॉन क्या कर दिया, लूज कर दिया। कॉन्फ़िगरेशन थ्री पी सिक्स तक तो ऐसे ही चलेगी, वन एस टू से लेके थ्री पी सिक्स तक। आगे देखिए क्या होगा, four S two, three D ten, इसके बाद फोर पी टू। क्लियर है? इसको आप क्या है ओपन करके भी देख सकते हो। अगर अभी मैं बात करूं जो क्लोरीन है, सभी के पास क्या है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है। देखिए यहाँ पे भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है पी में, यहाँ पे भी बेरिलियम में भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है। अगर मैं बात करूँ नियोन में भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, बट क्लोरीन में कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं प्रेजेंट, सभी क्या है पेयरिंग में है। तो सी एल नेगेटिव क्या हो जाएगा आपका, पैरामैग्नेटिक नहीं होगा। जो अनपेयर होंगे वही क्या होंगे, पैरामैग्नेटिक। तो यहाँ पे अनपेयर नहीं है तो ये क्या हो गया, not paramagnetic. हमने नोट पूछा था ना क्वेश्चन में, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, C L negative, option C इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है जी, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
सिक्स्थ क्वेश्चन की, देखिए अब क्या कहा हुआ है। Suppose the element X and Y, दो element X and Y combine कर रहे हैं और कंपाउंड फॉर्म कर रहे हैं, एक तो एस वाई टू और एक एस टू वाई टू, ठीक है जी। When 0.1 mole of XY2 weight 10 gram and 0.05 mole of X2Y2 weight कितना है 9 ग्राम, तो एटॉमिक वेट पता करना है किसका, एक्स एंड वाई का। अगर मैं बात करूं एलिमेंट एक्स की, तो इसका अगर एटॉमिक वेट हम क्या कर लेते हैं, लेस गेस कर लेते हैं कितना हो गया स्मॉल एक्स, और वाई का स्मॉल वाई गेस कर लिया हमने। इसके बाद सॉरी लेट कर लिया। अगर मैं बात करूं एक्स वाई टू एलिमेंट की, क्या हो जाएगा इसका, न, अ, कैसे निकालते हैं, नंबर ऑफ मोल्स किसके इक्वल है, वेट अपॉन गिवन मास या फिर मोलर मास, अपॉन क्या आ गया मोलर मास, ये गिवन है। अगर इसमें वैल्यू पुट करूँ तो एन किसके इक्वल आ गया 0.1 के इज इक्वल टू 10 आपको गिवन है, और नीचे क्या लिख दोगे आप एक्स प्लस टू वाई, क्योंकि वाई के कितने कंपोनेंट है आपके पास 2, ठीक है जी। इसको अगर सॉल्व करें तो इधर चला जाएगा एक्स प्लस टू वाई और इस साइड आपका क्या बन जाएगा 100 बन जाएगा। सॉल्व करके देख लेना, ये आ गई आपकी फर्स्ट इक्वेशन। Then अगर मैं बात करूँ similarly X two and Y two की, तो इसमें क्या है, सेम फॉर्मूला लगाओगे, वैल्यूज पुट कर रही हूँ मैं direct, 0.05 N given है, गिवन मास कितना है आपके पास 9, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास, यहाँ पे I think two x plus two Y, X two Y two है ना, देख लेते हैं एक बार, हाँ जी एक्स टू वाई टू है, two x plus two Y. जब आप इसका सॉल्व करोगे तो two x plus two Y किसके इक्वल आ जाएगा आपका nine upon zero point zero five, ऊपर क्या चले जाएगा टू जीरोस। जब आप इसको कैंसिल करोगे क्या आ जाएगा आपका 180, क्या आ गया आपका 180, ठीक है जी। इसके बाद अगर मैं x प्लस वाई लिखूं और 2 क्या डिवाइड में ले जाऊं तो यहाँ पे क्या रह गया आपका 90 रह गया। क्लियर। अब आपके पास ये सेकंड इक्वेशन आ गई, दो इक्वेशन बन गई आपकी, पहली तो x plus y is equal to 90, दूसरी बन गई x plus two y is equal to hundred, x plus two y is equal to hundred और एक इक्वेशन बनी है आपकी x plus y is equal to 90। इसको सॉल्व करना तो आपको आता ही होगा।
सॉल्व कर लेते हैं। साइन चेंज, एक्स से एक्स कैंसिल, टू वाई में से वाई गया वाई, हंड्रेड में से नाइन्टी गया टेन, तो वाई कितना आ गया आपके पास, टेन आ गया। क्लियर। वाई की वैल्यू आप किसी में भी पुट कर दो। एक्स क्या आ गया, देखो एक्स प्लस वाई कितना है आपके पास, टेन, इक्वेशन में कितना है नाइन्टी, तो एक्स कितना आ गया आपके पास एट्टी। हमने यही फाइंड आउट करना था एक्स और वाई, इस वे में आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। ठीक है जी, क्लियर हुआ। तो क्या क्या आ गया, एट्टी और जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी एट्टी और टेन आ गया आपके ऑप्शंस। देख लेते हैं, I think options ये I think आप चेक कर लेना एक बार। एट्टी और हमारा टेन आ गया, वाई टेन आया है और एक्स कितना आया हमारा, एक्स एट्टी आया और वाई हमारा क्या आया है, टेन आया है। एक बार आप चेक कर लेना खुद भी, ठीक है जी। I think ठीक है हमारा करेक्ट है, बट आप एक बार चेक करके देख लेना। ठीक है जी, अगर कोई मिस्टेक हुई तो आप कमेंट बॉक्स में बता देना। क्लियर। नेक्स्ट की बात करते हैं सेवन्थ एमसीक्यू की। देखिए सेवन्थ एमसीक्यू की अगर मैं बात करूं, सेवन्थ है the number of atom in 0.1 mole of a triatomic gas. Triatomic gas के नंबर ऑफ एटम्स कितने गिवन है, 0.1 मोल में हमने पता करने हैं। ठीक है जी, अगर मैं बात करूं ऑप्शंस की, कितना है, ऑप्शन ए है six point zero two six into ten raised power twenty two, one point eight zero six into ten raised power twenty three, three point six zero zero into ten raised power twenty three, option D है one point eight zero zero into ten raised power twenty two. कैसे निकालते हैं number of atoms? Number of atoms का अगर मैं फॉर्मूले की बात करूं, आप वीडियो पॉज करके खुद भी सॉल्व कर सकते हो। Avogadro number into number of moles, number of moles किसकी बात की हुई है हमने, ट्राई की, इसका मतलब इनटू क्या आ जाएगा आपका, थ्री आ जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? वैल्यूज को क्या कर दो, पुट कर दो। एवोगैड्रो नंबर कितना होता है, six point zero two two into ten raised power twenty three into number of moles क्या है आपके ज़ीरो पॉइंट वन दिए हुए हैं और इंटू क्या है थ्री। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो अप्रोक्सीमेट आपका आंसर आ जाएगा one point eight zero six into ten raised power twenty three. तो ये आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। ठीक है जी, इसका, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। आप भी खुद सॉल्व करके भी देखना तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
The amount of zinc is required to produce 224 milliliter of hydrogen at STP ठीक है जी। साथ में क्या है? On treatment with dilute H2SO4 will be कितना होगा? ठीक है, क्वेश्चन देखिए पहले क्या कह रहे हैं ये। क्वेश्चन में इन्होंने क्या कहा हुआ है कि अगर जिंक के पास इतने मिलीलीटर हाइड्रोजन है एट एस टी पे, अगर उनको किसके साथ ट्रीट किया जाएगा? H two S O four तो वो कितना होगा? मतलब कितनी अमाउंट ऑफ जिंक होगी? ऑप्शन ए है sixty five gram, option B है zero point zero six five gram, option C है zero point six five gram, option D है six point five gram. Solve करते हैं, पहले मैं रिएक्शन लिख लेती हूँ। देखिए जिंक को इन्होंने क्या किया हुआ है, H two S O four के साथ क्या किया है, रिएक्ट किया है, रिएक्ट करवाया हुआ है, ये दिया हुआ है, ये सिक्सटी फाइव ग्राम है जिंक। और अगर मैं बात करूँ H two S O four की, ये कितना हो गया अगर लीटर में कन्वर्ट करें, इतने लीटर, मिलीलीटर I think, हाँ जी। और अब क्या बन जाएगा यहाँ पे, zinc S O four, zinc sulphate plus आपका बन जाएगा हाइड्रोजन बन जाएगा। क्लियर। अगर मैं बात करूँ सिक्सटी फाइव ग्राम ऑफ, अगर मैं बात करूँ सिक्सटी फाइव ग्राम ऑफ क्या है, जिंक है, किसके साथ रिएक्ट कर रहा है, H two S O four के साथ, कहाँ पे, एट एस टी पी। तो आपने क्या निकालनी है, अमाउंट ऑफ जिंक कितनी चाहिए होगी अगर आप 224 मिलीलीटर ऑफ हाइड्रोजन लेते हो एट एस टी पी। तो अगर इसको क्या है सॉल्व किया जाए तो आपकी कैसे इक्वेशन बनेगी, 65 ग्राम ऑफ जिंक को अगर मैं डिवाइड कर दूँ जितना क्या है उनके पास अगर H two S O four है, और अगर वो लेते हैं क्या लेते हैं 224, तो उनकी जो इक्वेशन आ जाएगी इसको सॉल्व करके, इसको जब अगर कैंसिल करते हैं तो क्या बन जाएगा अपॉन हंड्रेड, तो क्या बन गया zero point six five gram. Clear. इस ये क्या आ गया आपका आंसर आ गया। देखते हैं कौन सी ऑप्शन के साथ मैच है, option C zero point six five gram आपका क्या हो गया आंसर हो गया। क्लियर है जी। नेक्स्ट बात करते हैं नाइन्थ एमसीक्यू की। नाइन्थ देखिए, equal masses of H two O two and methane, तीन दिए हुए हैं हमें, एच टू दिया हुआ है, ओ टू दिया हुआ है और मीथेन दिया हुआ है। और क्या कहा गया है, have been taken in a container जिसका वॉल्यूम क्या है V, temperature 27 degree Celsius, identical conditions in the ratio of gas की क्या है पता करनी है हमने एच टू ओ टू और मीथेन की। आपने क्या करना है, एवोगैड्रो अकॉर्डिंग टू एवोगैड्रो हाइपोथेसिस अगर बात करें तो ratio of volume of gases किसके इक्वल होती है? नंबर ऑफ मोल्स के, वो लगाना है आपने। तो अगर मैं नंबर ऑफ मोल्स की बात करूँ, ये तो आज हमने कितनी बार कर लिया, किसके इक्वल होता है नंबर ऑफ मोल्स? मास के, गिवन मास के और अपॉन मोलर मास के। यही फॉर्मूला होता है आपका। नंबर ऑफ मोल्स, अगर मैं सबसे पहले बात करूँ हाइड्रोजन की, हाइड्रोजन में कितने नंबर ऑफ मोल्स हैं? Weight given mass upon two, क्योंकि हाइड्रोजन का मोलर मास कितना होता है? टू। सिमिलरली अगर मैं बात करूँ एन ऑक्सीजन की, इसमें भी गिवन मास अपॉन क्या है? थर्टी टू। ऑक्सीजन का एक का सिक्सटीन होता है तो दो है तो थर्टी टू। सिमिलरली लास्ट उसके बाद कौन सा है? मीथेन। गिवन मास दिया नहीं हुआ और मीथेन का अगर मैं मास की बात करूँ कितना होता है? सिक्सटीन। इनको क्या ले लिया उन्होंने? रेशो में ले लिया। क्या बन गया? Given mass upon two hydrogen का, और अगर मैं बात करूँ ऑक्सीजन का गिवन मास अपॉन थर्टी टू, और अगर मीथेन की बात करूँ गिवन मास अपॉन सिक्सटीन, ये आपस में क्या हो जाएँगे? कैंसल। इनकी रेशो क्या बन जाएगी? One by two, one by thirty two and one by sixteen. जब इनको आप सॉल्व करोगे तो आपका क्या रेशो आ जाएगा? Sixteen ratio one ratio two. ये आपका क्या बन गया? आंसर बन गया। क्लियर? तो चेक कर लेते हैं ये कौन सी ऑप्शन है। देखो कितना सिंपल आया हुआ है, ऑप्शन सी। आपका ऑप्शन सी क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट का हुआ है six point zero two two into ten raise to power twenty moles of urea present in hundred M L of its solution. ठीक है जी, इन्होंने क्या कहा हुआ है कि इतने मोल्स ऑफ यूरिया प्रेजेंट है किसमें? हंड्रेड एम एल किसी भी सोल्यूशन के। तो आपने क्या बतानी है? कॉन्सेंट्रेशन बतानी है किसी सोल्यूशन की। डिस्कस करते हैं इसको भी। सबसे पहले फाइंड आउट करते हैं moles of urea. Moles of urea कैसे निकालते हो? Given mass upon atomic mass. ठीक है जी, अगर मैं गिवन की बात करूं तो आपको तो सिंपली कितना है? Six point zero two two Avogadro number के साथ। ठीक है जी, और आप डिवाइड भी किससे करते हो? एवोगैड्रो नंबर से, जब आपने मोल्स निकालने हो किसी में। ठीक है, आपस में क्या हो जाएंगे? कैंसिल। तो कितना आ गया आपके पास? अगर मैं बात करूं कितना आपके पास मोल्स आ गए यूरिया के, ज़ीरो पॉइंट, यहाँ पे ऊपर कितना गिवन है हमारे पास? ट्वेंटी है, तो यहाँ पे ट्वेंटी आएगा। कितना आ गया? Zero point zero वन। क्लियर? नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सोल्यूशन कैसे निकालते हो आप, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सोल्यूशन निकालना है, कैसे निकालते हैं हम कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सोल्यूशन कि कितने मोल्स यूरिया है हमारे पास ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, कितने में फाइंड आउट करना है हंड्रेड में, इंटू क्या ले, लगा लेते हैं इनकी, अ, अगर मैं बोलूँ यूनिट्स के लिए हम थाउजेंड भी लगा लेते हैं। तो जब इसको आप सॉल्व करोगे कितना आ गया आपके पास zero point zero one mole. Clear है? तो आपका आंसर हो जाएगा इसमें अगर मैं बात करूँ ऑप्शन डी। ठीक है जी, एक बार प्लीज़ आप खुद भी सॉल्व करके देख लेना सो that आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। अगर डाउट हुआ तो आप पूछ लेना। ठीक है जी, नेक्स्ट इलेवन की बात करते हैं। The number of gram moles of oxygen in six point zero two into ten raise to power twenty four carbon monoxide molecule is. आपने क्या बताना है कि नंबर ऑफ ग्राम मॉलिक्यूल्स किसके ऑक्सीजन के एक six point zero two into ten raise to power twenty four carbon monoxide में कितने प्रेजेंट हैं, ये बताना है आपने। सॉल्व करते हैं इसको भी। अगर आपको सॉल्व करना मीन्स आपको आता है तो आप वीडियो पोस्ट करके भी सॉल्व कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में आंसर बता सकते हैं। ठीक है, डिस्कस करते हैं। देखिए जैसे कि हमें पता ही है कि one mole of carbon monoxide के पास कितने मॉलिक्यूल्स होते हैं, six point zero two two into ten raise to power twenty three. Clear है ये? तो अगर मैं बात करूं इतने मॉलिक्यूल्स कार्बन मोनोक्साइड के six point zero two into ten raise to power twenty three molecules of carbon monoxide के, ऑफ कार्बन मोनोक्साइड के कितने कंटेन करेंगे ऑक्सीजन, उतने ही six point zero two two into ten raise to power twenty three oxygen के मॉलिक्यूल होंगे। ठीक है जी, अगर मैंने नंबर ऑफ ग्राम एटम्स निकालने हैं ऑक्सीजन के, number of oxygen in grams निकालने हैं, ऑक्सीजन एटम ग्राम्स में निकालने हैं, तो क्या आ गया आपका six point zero two into ten raise to power, यहाँ पे हमें ना I think question check कर लेते हैं एक बार, ट्वेंटी फोर गिवन है तो नंबर ऑफ ऑक्सीजन कितने हो जाएंगे, ट्वेंटी फोर हो जाएंगे यहाँ पे। तो कितना आ गया ten raise to power twenty four upon क्या आ गया six point zero two into ten raise to power twenty three, हमारा एवोगैड्रो नंबर। जब आप इसको क्या करोगे, कैंसिल करोगे तो क्या आ गया टेन ग्राम।
नंबर ऑफ ऑक्सीजन कितने आ गए, टेन ग्राम आ गए आपके पास। टेन ग्राम एटम्स की अगर मैं बात करूँ, ऑक्सीजन क्या होता है, डायटोमिक, ठीक है, ऑक्सीजन ओ टू लिखते हो ना। अगर सिंगल ऑक्सीजन की मैं बात करूँ तो टेन ग्राम तो एक की है, टेन ग्राम तो एक ऑक्सीजन की है। हमने number of grams of molecules of oxygen निकालने हैं, बट किसके, डाई एटॉमिक है, क्योंकि ऑक्सीजन क्या होता है, डाई एटॉमिक। तो नंबर ऑफ ग्राम एटम, अभी एटम नहीं मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन, क्योंकि जब दो एटम्स आपस में जुड़ जाते तो मॉलिक्यूल बन जाते हैं। तो क्या आ जाएगा आपका, टेन ग्राम एटम, टेन ग्राम क्या आ गया atom upon two atoms by molecule, ठीक है, क्लियर है। इसके बाद अगर मैं बात करूं, जब इसको आप कैंसिल करोगे टू के साथ टेन, क्या आ जाएगा, फाइव, फाइव ग्राम मोलिक्यूल्स क्या है आपके पास ऑक्सीजन, डायटोमिक ऑक्सीजन के क्या है, प्रेजेंट है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, फाइव ग्राम। इसका राइट आंसर हो गया आपका फाइव ग्राम। टिक कर लेते हैं, हाँ जी, बी ऑप्शन क्या है हमारी राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट लास्ट एमसीक्यू की बात करते हैं। What is the mass of precipitate formed when 50 ml of 16.9% of AgNO3 is mixed with 50 ml of 5.8% of NaCl solution? देखिए इन्होंने मास प्रेसिपिटेट पूछा है, जब क्या है आपका, अ, 16.9% सोल्यूशन AgNO3 का मिक्स हो जाता है 50 ml of 5.8% of NaCl solution के साथ। आपने मास प्रेसिपिटेट निकालना है। हाँ जी, ऑप्शन ए है 3.5 ग्राम, ऑप्शन बी है 7 ग्राम, ऑप्शन सी है 14 ग्राम, ऑप्शन डी है 28 ग्राम। सॉल्व करते हैं। देखिए अगर 16.9% सोल्यूशन AgNO3 का है, इसका मतलब क्या हो गया, 16.9 ग्राम ऑफ AgNO3 है किस में, 100 एम एल में, यही बात हुई ना, ठीक है। अगर मैं बात करूँ 16.9 ग्राम AgNO3 100 M L में है, तो अगर बात करें, अ, कितना हो जाएगा, किसके इक्वल हो जाएगा, 8.45 ग्राम क्या हो गया AgNO3 किस में प्रेजेंट हो जाएगा, 50 एम एल में, क्योंकि 50 है ना, हाफ है, तो क्या बन जाएगा आपका, अगर मैं लिखूं इसको 8.45 ग्राम किस में प्रेजेंट हो जाएगा, 50 एम एल में, क्योंकि 50 एम एल दिया हुआ है, हमने 100 निकाला है, हमने क्या निकालना था, 50 एम एल। सिमिलरली अगर मैं बात करूँ 5.8% की, इसका मतलब क्या हो गया, 5.8 ग्राम प्रेजेंट है किसमें, 100 NaCl के सोल्यूशन में।
अगर 50 करना है तो कितना रह गया, इसका हाफ कर दो, 2.9 ग्राम रह गया, 50 एम एल रह गया। यहाँ पे भी हमने क्या किया है, हाफ किया है, ठीक है जी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो इक्वेशन पहले रिएक्शन बनाते हैं कैसे बनेगी रिएक्शन। देखिए अगर मैं लिखूँ ए जी एन ओ थ्री को जब आप क्या है रिएक्ट करवा रहे हो एन ए सी एल के साथ, सोडियम क्लोराइड के साथ, तो आपका क्या बन जाएगा, A G C L silver chloride plus N A N O three बन जाएगा, यही बन जाएगी आपकी। अगर मैं बात करूं आगे आप इनिशियल फाइनल खुद भी कर सकते हो। इनिशियल की क्या करें, अगर मैं बात करूं eight A G N O three N A C L, next क्या बन रहा है आपका A G C L plus N A N O three. जब क्या है इनिशियल थी तब क्या हो गया आपका 8.45 आया था 50 एम एल में। नीचे आप क्या करते हो मोलिकुलर मास। सिमिलरली सोडियम की बात करूं 2.9 आया था 50 एम एल में, नीचे क्या आ गया 58.5 ओवरऑल। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो इनिशियल में तो ए जी सी एल भी ज़ीरो होगा, यहाँ पे N A N O three भी ज़ीरो होगा। फाइनल मोल्स की बात करें तो ए जी एन ओ थ्री भी क्या होगा, ज़ीरो फाइनल मोल्स में। ये फाइनल है, ये इनिशियल है, और ये भी क्या हो जाएगा एन ए सी एल भी ज़ीरो, बट आपका ए जी सी एल बन जाएगा zero point zero four nine. ये खुद सॉल्व करके भी देख सकते हो। Similarly N A N O three भी क्या बन जाएगा zero point zero four nine. Clear है? तो मास ऑफ ए जी सी एल आप कैसे निकालते हो प्रेसिपिटेट के 0.049 जो फाइनल में वैल्यू आई है हमारी ए जी सी एल की, उसको आप क्या है मल्टीप्लाई कर दोगे किसके साथ, इसके मास के साथ कर दें हम, तो क्या बन जाएगा, कितना होता है fourteen point fourteen, one forty three point three. तो इनकी जब मल्टीप्लाई करोगे आपका अप्रोक्सीमेटली 7 ग्राम क्या है आंसर आ जाएगा। ठीक है जी, तो राइट आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन बी। क्लियर है? यहाँ तक आपके एमसीक्यू थे, एक बार खुद करके देख लेना तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। और अगर आपका कोई भी डाउट हुआ तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you, thank you so much. और प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलना, शेयर कीजिए फ्रेंड्स के साथ, और, अ, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.